मानिए इस गाने में हमारे माननीय प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और आदरणीय सांसद श्री Chirag Paswan जी का नाम घसीटा गया है। अरे भाई ठीक है, होली हल्का फुल्का या मजाक करने का त्यौहार है, लेकिन आप अपने देश के मुखिया, आप प्रदेश के भाई एक ऐसा चेहरा जो कि बहुत से युवा पसंद करते हैं, जो हो सकता है कल बिहार का नेतृत्व करे, मैं Chirag Paswan जी की बात कर रहा हूँ, आप ऐसी ओछी भाषा का प्रयोग उनके लिए करते हैं। पर भोजपुरी और गिरती जा रही है। जैसे आप किसी से ही पूछ लीजिए कि अश्लीलता और भोजपुरी में क्या कॉमन है, तो सीधे बोल देंगे अश्लीलता। देख लीजिए उस गाने पे एक पर्टिकुलर जाति को जो है उसका महिमा मंडन किया गया है, तो बाकी के लोग जो एनडीए में चाहे एनडीए समर्थक जो हैं उनको नीचे दिखाया गया है। तो क्या आप जातिवाद को बढ़ावा नहीं दे रहे हैं? लालू प्रसाद यादव जी की पार्टी कहती है कि भाई हम समाजवादी हैं। समाजवादी में क्या प्रदेश को जातियों में बांटने की बात सिखाई जाती है कि ऐसे लोग जो जातिवाद को बढ़ावा देते हैं उनको क्यों नहीं गिरफ्तार किया जाए? बिहार की पुलिस क्यों नहीं स्वतः संज्ञान लेती है? अभी कुछ दिन पहले फरमान आया था ना बिहार पुलिस का, कोई भी ऐसा अश्लील गाना गाएगा तो उसको गिरफ्तारी होगी। चार दिन से ये गाना बज रहा है। तो भाई ये हमें बोलने की क्यों जरूरत है? आप क्यों नहीं संज्ञान ले रहे हैं खुद से? भाई कल आज हम पे बोला जा रहा है, माननीय प्रधानमंत्री गृह मंत्री पे बोला जा रहा है, बताइए उनकी जो गरिमा है, उनके पद की गरिमा है ऐसी भाषा के लिए? क्या पुलिस इसलिए नहीं सोचती क्योंकि नीतीश कुमार जी की पुलिस है और नीतीश कुमार जी प्रधानमंत्री के अगेंस्ट में है?
बिहार, मैं आपके साथ रूपम। होली का समय आ रहा है और ऐसे में कई ऐसे ऐसे गाने आते हैं जिन्हें लोग सुनते हैं और मज़ा लेते हैं। चलिए आपको मैं बता दूं कि आप जानते ही हैं कि किस तरह से कई ऐसे गाने आए जिसमें नाम लेकर गाना गाया गया, लड़कियों का नाम लेकर गाना गाया जा रहा था। लेकिन अभी कुछ दिनों पहले इसमें बैंड भी लगाया गया है कि होली में अश्लील गाने को नहीं परोसना है। लेकिन ऐसे में एक गाना आया है, आरा का एक गायक है जो गाना गा रहे हैं, जिसमें जितने भी राजनीति में जो लोग हैं उन लोगों को नाम जोड़ कर गाया गया है। यहाँ तक कि Chirag Paswan हो, अमित शाह हो, नरेंद्र मोदी हो, सबको, और उसमें हीरो अगर बनाया गया है तो वो लालू यादव को बनाया गया है। चलिए आरा के ही एक प्रवक्ता, यानी कि आरा के रहने वाले प्रवक्ता, आप उनसे मिले भी हैं, जानते भी हैं, आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं लोजपा रामविलास पासवान की पार्टी से डॉक्टर प्रोफेसर विनीत सिंह हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो कि ये भी आरा के ही हैं, इसलिए हम इन्हीं से बात करने आए हैं कि आखिर Chirag Paswan को लेकर, उनका नाम लेकर इस तरह से जो गाया जा रहा है, होली में मजाक किया जा रहा है, क्या कहेंगे आप इस पे?
नहीं, मैं खुश नहीं हूँ। ये सस्ती लोकप्रियता पाने के ये सब ढोंग हैं। भोजपुरी एक बहुत समृद्ध भाषा है और सही मायने तो एक ग्लोबल भाषा है। अट्ठाईस देशों में बोला जाता है। कुछ देशों जैसे मॉरिशस और फिजी में इसको राष्ट्रीय भाषा का दर्जा प्राप्त है।
भाई, इसी भाषा में भिखारी ठाकुर जी हुए हैं जिनको कि शेक्सपियर कहा जाता है। लेकिन विगत कुछ दशकों से, दस साल पंद्रह साल से आप देख रहे हैं कि ऐसे कलाकार आ रहे हैं जो कि अपना व्यूज़ YouTube पे बढ़ाने के लिए, Facebook पे बढ़ाने के लिए और सस्ती लोकप्रियता पाने के लिए ऐसे ऐसे फूहड़ गाना गाते रहते हैं, बेढंगे गाना गाते रहते हैं। और इम्तिहान तो अब इतना हो गया है कि मानिए इस गाने में हमारे माननीय प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और आदरणीय सांसद श्री Chirag Paswan जी का नाम घसीटा गया है। अरे भाई ठीक है, होली हल्का फुल्का या मजाक करने का त्यौहार है, लेकिन आप अपने देश के मुखिया, आप प्रदेश के भाई एक ऐसा चेहरा जो कि बहुत से युवा पसंद करते हैं, जो हो सकता है कल बिहार का नेतृत्व करे। मैं Chirag Paswan जी की बात कर रहा हूं। आप ऐसी ओछी भाषा का प्रयोग उनके लिए करते हैं। तो मैं ऐसे ऐसे कलाकारों को ये सावधान करना चाहूँगा कि ऐसे भोजपुरी भाषा का उत्थान नहीं हो रहा है, पर भोजपुरी और गिरती जा रही है। जैसे आप किसी से ही पूछ लीजिए कि अश्लीलता और भोजपुरी में क्या कॉमन है, तो सीधे बोल देंगे अश्लीलता। तो ये जो व्यक्ति हैं परोस रहे हैं, जो कलाकार, ये बहाना करते हैं कि भाई जनता भी तो उसको कंज्यूम कर रही है। भाई YouTube पे और जब से डेटा सस्ता हुआ है तब से जनता कुछ भी देख लेती है, लेकिन जनता को हम अच्छा चीज़ दिखाएंगे तो जनता वो भी देखेगी। तो क्या आपको समझ में आपको नहीं आता है कि बहुत भोजपुरी भाषा जिसके कारण आपकी रोजी रोटी चल रही है, आपकी मातृभाषा है, अपने घर में बोलते हैं, कि आप ऐसा चीज़ परोसे ताकि आप अपने बाल बच्चों के साथ बैठ के, अपने माता पिता के साथ बैठ के उसको देख सके, उसको एंजॉय कर सके। तो मैं ऐसे ऐसे गानों पे चाहूँगा कि सरकार संवेदनशील हो, ऐसे गानों पे बैन लगे और ऐसे कलाकारों को चिन्हित करके उनको गिरफ्तार किया जाए।
यानी कि अब आप लोग कुछ ना कुछ एक्शन लीजिएगा।
देखिए, हमारे अध्यक्ष जी का और हमारी पार्टी का हृदय बहुत बड़ा है। हम समझते हैं कि ऐसे लोक कलाकार जो हैं वो बेवकूफ़ हैं। मैंने पहले ही कह दिया कि सस्ती लोकप्रियता पाने के लिए हमारा नाम घसीटते हैं। अरे भाई, फगुआ होता है जो होली में, जो हमारे आरा साइड में, चाहे बहुत बिहार के दूसरे दूसरे जिलों में गाया जाता है, वो बहुत संस्कारी गीत होता है, वो लोकगीत है, उसमें ऐसी भाषा का प्रयोग नहीं किया जाता है।
अच्छा, अ, वीरेंद्र जी, जो गाना है अगर गौर से सुना जाए तो उसमें अ, जितने भी अ, निर्दलीय जो हैं, अ, जैसे एनडीए की अगर हम बात कर ले तो उस- सबको उसमें घसीटा गया है, समर्थन में Chirag Paswan का भी नाम लिया गया है, लेकिन उसमें हीरो बनाया गया है आरजेडी से लालू यादव को। क्या मतलब वो खुद से गाया है या उसे गवाया गया है, क्या लग रहा है?
रूपम जी, मुझे अच्छी खुशी हुई कि आपने ये सवाल पूछा, मैं उसी पे आ रहा था। अब ये देख लीजिए, उस गाने पे एक पर्टिकुलर जाति को जो है उसका महिमा मंडन किया गया है, तो बाकी के लोग जो एनडीए में चाहे एनडीए समर्थक जो हैं उनको नीचे दिखाया गया है। तो क्या आप जातिवाद को बढ़ावा नहीं दे रहे हैं? लालू प्रसाद यादव जी की पार्टी कहती है कि भाई हम समाजवादी हैं, समाजवादी में क्या प्रदेश को जातियों में बांटने की बात सिखाई जाती है? मैं तो ऐसे समाजवाद को नहीं जानता हूं। तो उस हिसाब से भी इस कलाकार पे पुलिस जो है, पुलिस का शिकंजा कसना चाहिए। पहले तो आप गलत गाना गाते हैं, सोचिए कि युवा जो लड़का जो है 18 साल 20 साल का जो टीनेजर है, जो होली में ऐसे गाना सुनता है, क्या उससे प्रभाव पड़ेगा, उसके मानसिक प्रभाव? दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा कि ऐसे लोग जो जातिवाद को बढ़ावा देते हैं उनको क्यों नहीं गिरफ्तार किया जाए? बिहार की पुलिस क्यों नहीं स्वतः संज्ञान लेती है ताकि ऐसे लोग का एक उदाहरण बने? आने वाले समय में अगर आपकी भाषा ऐसे गिरती जाएगी, बिहार को और भोजपुरी को एक दूसरे के साथ जोड़कर देखा जाता है। ऐसे और भी भाषाएं हैं, मगही है, मैथिली है, लेकिन अवधी है, लेकिन भोजपुरी जो है उसको थोड़ा सा, क्योंकि भोजपुरी फिल्म बनता है, भोजपुरी गाना बनता है, भोजपुरी के बहुत से अ, अ, लोग लोग जो हैं वो सांसद में हैं, संसद में हैं, तो ऐसे लोग अगर इस भाषा को नीचे गिराते हैं तो क्या सरकार की नैतिक जिम्मेदारी नहीं बनती है कि ऐसे लोग पर रोक लगाई जाए, ऐसे लोग को गिरफ्तार किया जाए, उन पर अंकुश लगे कि हमारी भाषा, और मैंने कहा कि अगर इस भाषा को अगर आपने नहीं रोका गिरते हुए तो 10-20 साल में इस भाषा को कोई बोलना नहीं चाहेगा।
विनीत जी, कहीं ना कहीं जिम्मेदार जो है वो आ, नेता लोग भी हैं, क्योंकि जब यह भोजपुरी में अश्लीलता परोसी जा रही थी, किसी का नाम लिया जा रहा था, तो उस समय चुप रही सरकार, चुप रह रही थी। अब जब राजनीतिक लोगों का नाम लिया जा रहा है तब बोल रहे
आपने बिल्कुल सही कहा। तो ये सारी जो जिम्मेदारी किसकी है? सरकार है।
इसी इसी की वजह से मनोबल उन लोगों का बढ़ा है।
नीतीश नीतीश कुमार जी का गृह मंत्रालय उनके पास है। अभी कुछ दिन पहले फरमान आया था ना बिहार पुलिस का, कोई भी ऐसा अश्लील गाना गाएगा तो उसको गिरफ्तारी होगी। 4 दिन से ये गाना बज रहा है। तो भाई ये हमें बोलने की क्यों जरूरत है? आप क्यों नहीं संज्ञान ले रहे हैं खुद से? भाई कल आज हम पे बोला जा रहा है, माननीय प्रधानमंत्री गृह मंत्री पे बोला जा रहा है, बताइए उनकी जो गरिमा है, उनके पद की गरिमा है ऐसी भाषा के लिए? तो ये पुलिस क्यों नहीं सोचती है? क्या पुलिस इसलिए नहीं सोचती क्योंकि नीतीश कुमार जी की पुलिस है और नीतीश कुमार जी प्रधानमंत्री के अगेंस्ट में है? भाई ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना। जब गलत चीज है, गलत सबके लिए गलत हो सकता है। आप सोचिए कि युवा मन पर क्या प्रभाव पड़ता है ऐसे गानों का, मैं उसकी बात कर रहा हूं। और जिस व्यक्ति ने गाना गाया है उसको भी अगर घर में परिवार होगा तो कम से कम उसको ये समझना चाहिए इस बात को कि क्या ऐसे गानों को अपने परिवार के साथ सुन सकता है।
चलिए एक सवाल और है लास्ट, जाते जाते मैं आपसे सवाल करती हूँ, क्या नेक्स्ट बार अगर इस तरह का कोई भी गाना आता है, आप भले ही Chirag Paswan का ना नाम हो, किसी और का नाम हो, कोई लड़की का ही नाम हो, कुछ अलग ही अश्लील हो, तो क्या उस समय आप लोग आवाज़ उठाइएगा?
भाई हम हमेशा से आवाज़ उठाते रहे हैं, सामाजिक कोई भी कुरीति हो हमने आवाज़ उठाया है, चाहे किसी दलित की हत्या हो या किसी स्वर्ण की हत्या हो, हमारे लिए बिल्कुल बराबर है वो। और ये एक ऐसी पार्टी है जो कि जात पात की बात नहीं करती है, ये सबकी बात करती है। तो इस सिलसिले में इसके मद्देनज़र कोई भी गाना में, बताइए किसी बच्ची का नाम लेके, हाँ, किसी जाति विशेष का नाम लेके गाया जाता है, तो क्या उस गाने पे रोक नहीं लगना चाहिए? और हम उसके विरोध में बिल्कुल हैं और हमेशा से रहेंगे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो विनीत सिंह हमारे साथ जुड़े हुए थे और जैसा कि होली का मौसम है और होली में भोजपुरी में किस तरह के गाने आते हैं आप तो देख ही रहे हैं। बसों और ऑटो में अगर बैठ जाएं और वह गाना बजने लगे तो आप सुन नहीं सकते हैं। लेकिन क्या जिम्मेवारी सिर्फ सरकार की ही बनती है? क्या आम लोगों को का यह जिम्मेवारी नहीं बनता है कि हम ऐसे गाने ना सुने? क्यों हम ऐसे गाने को मिलियन में व्यूज़ हम लोग देते हैं? जब मिलियन में व्यूज़ नहीं जाएगा तो लोग ऐसे गाने सुनेंगे ही नहीं, ऐसे गाने गाएंगे ही नहीं। ये आपकी भी जिम्मेवारी बनती है। चलिए अभी के लिए इतना ही, बने रहें आप Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।